हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे monkeyPox virus के बारे में। सबसे पहले मैं आपको monkeyPox के बारे में बताता हूं कि monkeyPox क्या होता है। ये एक वायरल डिजीज़ है जो कि वायरस से फैलती है, ठीक है। वायरस का नाम डिजीज़ के नाम पे रखा गया है। monkeyPox डिजीज़ है तो वो फैलती है monkeyPox virus के द्वारा। तो हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, उसने monkeyPox virus को ग्लोबल पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया है, यानी कि डिक्लेयर कर दिया है। ऐसा क्यों? क्योंकि 26 जुलाई को रिपोर्ट आई है कि जो ये monkeyPox virus है ये दुनिया में 70 से अधिक देशों के अंदर फैल चुका है। कहीं कहीं आर्टिकल्स के अंदर, न्यूज़पेपर के अंदर 72 कंट्रीज़ भी हैं, कहीं कहीं 75 कंट्रीज़ भी लिखा गया है। तो हम मानते हैं कि 70 से अधिक देशों के अंदर जो monkeyPox virus है ये फैल चुका है। अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया के अंदर भी monkeyPox virus के अभी तक 4 केस मिले हैं, ठीक है, 4 केसेस पाए गए हैं। उनमें से 3 केस तो केरला के अंदर मिले हैं और एक केस मिला है दिल्ली के अंदर, ठीक है। सबसे पहला जो केस मिला था monkeyPox virus का इंडिया में, वो केरला के अंदर मिला था, वो मिला था 14 जुलाई को। दूसरा केस 18 जुलाई को, वो भी केरला के अंदर। तीसरा केस 22 जुलाई को, वो मिला केरला के अंदर। जो फोर्थ केस है वो मिला है दिल्ली के अंदर 24 जुलाई को। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताता हूँ। जो केरला के अंदर केस मिले हैं ना, इनकी ट्रैवल हिस्ट्री है, यानी कि विदेशी यात्रा से इनका संबंध देखा गया है। जो ये 3 व्यक्ति हैं केरला से, ये विदेशी यात्रा से लौटे हैं तो इनको monkeyPox virus, अ, का इन्फेक्शन हुआ है। लेकिन जो ये फोर्थ है, जो ये दिल्ली के अंदर रहता है, जो monkeyPox virus की चपेट में आया है, इसका विदेशी यात्रा से कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। ये इंडिया के अंदर ही था, ये व्यक्ति दिल्ली के अंदर ही था, फिर भी ये monkeyPox virus की चपेट में आया है। तो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि जो इस व्यक्ति को monkeyPox virus हुआ है वो कहीं ना कहीं केरला से ही ट्रांसमिट हुआ है, ठीक है। अ, कितने ही लोगों से वो, अ, ट्रांसमिट होते हुए आया होगा, तब कहीं जाके वो दिल्ली पहुंचा है, ठीक है। तो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है, ठीक है। जो इसका ट्रांसमिशन है वो देखो, अ, कितनी दूर तक है, केरला से दिल्ली तक ही आया है, ठीक है। बाकी इसके बारे में अभी कुछ कंफर्म, अ, रिपोर्ट नहीं आई है, ऐसा सिर्फ बताया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए ऐसे कुछ सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, आपको दिख रहा होगा, ये छोटे-छोटे से आपको ये दाने दिख रहे होंगे, ठीक है। छोटे तो नहीं हैं, काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं ये, ए, बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होते हैं ये, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं इसके बारे में। तो बाकी जो भी बात मैंने बोली है वो यहाँ पे इंग्लिश के अंदर लिखी हुई है कि जो दिल्ली के अंदर जो व्यक्ति था उसकी कोई भी फॉरेन ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, फिर भी वो इन्फेक्टेड मिला है, ठीक है, monkeyPox virus से।
आगे हम बात करते हैं कि जो ये monkeyPox virus है ये कैसे फैलता है। ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलता है, कहने का मतलब है ह्यूमन टू ह्यूमन तो फैलता है, साथ ही ये एनिमल से ह्यूमन में भी फैलता है, ठीक है। और नेक्स्ट बात करते हैं सिम्टम्स की। क्या सिम्टम्स आते हैं जब भी कोई भी व्यक्ति इस वायरस की चपेट में आता है तो क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। सबसे मेन सिम्टम तो देखने को मिलता है कि रैशेज होते हैं बॉडी के ऊपर, लेकिन रैशेज होने से पहले एक या दो दिन पहले फीवर आता है, बुखार आता है, ठीक है, साथ साथ हेडेक भी होता है, ठीक है, मसल पेन यानी कि मांसपेशियों में दर्द भी होता है। फिर एक दो दिन बाद क्या है, रैशेज आते हैं और फिर वो रैशेज है वो धीरे धीरे क्या है फूलने लगते हैं, उनके अंदर फ्लूइड जमा होने लगता है, ठीक है। फिर उन रैशेज के अंदर बहुत ज़्यादा पेन होता है, बहुत ही ज़्यादा पेनफुल रैशेज हो जाते हैं। तो ये इसके सिम्टम्स हैं, ओके। अब ट्रीटमेंट क्या है इसका? ट्रीटमेंट तो अभी तक कुछ है नहीं, लेकिन जो भी ट्रीटमेंट अभी तक बताया जा रहा है, ठीक है, रिपोर्ट के अंदर जो भी आई है वो बात मैं आपको बताता हूँ। देखिए, कोई भी monkeyPox virus के अगर सिम्टम्स दिखते हैं तो उसके अंदर होता क्या है, रैशेज आते हैं, ठीक है, छोटे-छोटे दाने होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा पेनफुल होते हैं और साथ में फीवर और हेडेक भी आता है। तो फीवर और हेडेक है तो उसको दूर करने के लिए एंटीबायोटिक और एनाल्जेसिक दवा दी जाती है और बहुत ही ज़्यादा पेन हो रहा है, ठीक है, एक्सट्रीमली पेनफुल जो वो दाने होते हैं तो उसको, उसके पेन को कम करने के लिए वहाँ पर पेन किलर्स का भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। एक तो ट्रीटमेंट ये चलाया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या है। जो स्मॉल पॉक्स है, जिसको हम छोटी माता भी बोल देते हैं, उसके लिए वैक्सीन बनाई गई है ऑलरेडी, ठीक है। ये देखा गया है कि जो स्मॉल पॉक्स की जो वैक्सीन है वो monkeyPox virus में 85% इफेक्टिव है, ठीक है, ऐसा देखा गया है। तो ये एक ट्रीटमेंट है जो अभी अवेलेबल है। बाकी कोई स्पेसिफिक monkeyPox virus की जो वैक्सीन है वो अभी तक नहीं बनी है, ठीक है। तो ये है ट्रीटमेंट के बारे में। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। और क्या ध्यान रखना है मैं आपको बताता हूँ। वही है, मास्क लगाना है, अगर ट्रैवल अननेसेसरी ट्रैवल नहीं करना है, ठीक है, काम हो तो ही बाहर निकलना है, बाहर जाना है, कहीं ट्रैवल करना है तो अननेसेसरी ट्रैवल से बचना है, ठीक है। और सेकंड चीज़ ये है कि अच्छे से हाथ धोने हैं, ठीक है, साबुन के साथ, ओके, सैनिटाइज़र का यूज़ करना है। तो वही सारे नियम से, वही सारी गाइडलाइंस है जो कोरोना के अंदर थी, क्योंकि वो भी एक वायरस था, ये भी एक वायरस है। ये जैसे कि फैलता कैसे है, ड्रॉपलेट से भी फैलता है, जो फ्लूइड होता है उससे भी फैलता है। जैसे कोई इन्फेक्टेड पर्सन है जिसको monkeyPox virus हुआ है, ठीक है, तो उसको जो वो दाने हो जाते हैं उन पे खुजली नहीं करनी है। जैसे ही वो खुजाएगा वहाँ पे तो वो फट जाएंगे, फ्लूइड निकलेगा, तो फिर वो जो वायरस है वो फैलने के अधिक चांस होते हैं, ठीक है। तो ऐसा उसको नहीं करना है। तो फ्लूइड से भी फैलता है और वैसे भी फैलता है।
पर्सन के कांटेक्ट में आने से भी ये फैलेगा। तो ये ये आपको सावधानियाँ रखनी है। बाकी जो वैक्सीन बताई जा रही है वो स्मॉल पॉक्स की जो वैक्सीन है वो 85 परसेंट जो है वो इफ़ेक्टिव बताई जा रही है और ये कोरोना से ज़्यादा खतरनाक नहीं है बल्कि कम ही है। इसके जो चांस है वो बताए जा रहे हैं, मान लिया अगर 100 लोगों को ये होता है तो उनमें से 10 व्यक्ति के मृत्यु होने की आशंका बताई जा रही है, यानी कि जो 10 परसेंट है वो उसका फैटिलिटी रेट बताया जा रहा है अभी तक जो रिपोर्ट्स के अंदर आया है। ठीक है, तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन आपके लिए monkeyPox virus के बारे में। तो आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।